दोस्तो रादे फिल्म को लेकर आई बड़ी अपडेट आपको बताते चले रिलीज डेट में हुआ गरबड आपको बताते दोस्तों कि सल्मान खान जो है रादे फिल्म को लेकर काफी जादा एकसाइटेट थे लेकिन अब ये एकसाइटमेंट खत्म हो चुकी है सल्मान खान ने किया बड़ा एलान और सल्मान खान ने खुद आगे रहकर रादे फिल्म की दी जानकारी दोस्तो दरसल आपको बताते चले कि रादे फिल्म जो है पहले ईद के मौके पर रिलीस की जाने वाली थी लेकिन लॉकडाउन हो गया और कोरोना आ गया इसके वज़े से ये फिल्म जो है इत के मौके पर आउट नहीं हो पाई अब दोस्तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये था कि आखिरकार फिल्म रिलीस कब की जाए तो दोस्तो ऐसे में कुछ टाइम पहले खबरे सामने आ रही थी कि इस फिल्म को जो है दिवाली के मौके पर रिलीस कर दिया जाएगा जी हाँ यानि कि 2020 में दिवाली के मौके पर आपको रादे फिल्म देखने को मिल जाएगी लेकिन दोस्तो अब ये खबरे आपको जूटी लगेंगी क्योंकि दोस्तो अब ऐसा नहीं होने वाला है क्योंकि दोस्तो सल्मान खान ने एक बहुत बड़ा स्टेप ले लिया है दरसल दोस्तो आपको बताते चले कि रादे फिल्म की जो शूटिंग थी वो काफी जादा बची हुई थी थोड़ी बहुत शूटिंग जो थी तो उसको लेकर ये खबरे सामने आ रही थी और सल्मान खान की टीम ने पहले ये फैसला किया था कि जो सूटिंग है वो अगस्त के महीने में की जाएगी और उसके बाद जब दिवाली आएगी तो उस टाइम पे फिल्म को रिलीस कर दिया जाएगा लेकिन दोस्तों अब सल्मान खान ने ये फैसला लिया है और कहा है कि इस फिल्म की जो शूटिंग है रादे की वो अगस्त में नहीं की जाएगी उनका कहना है कि इस फिल्म की शूटिंग जो है वो अक्तूबर में स्टार्ट की जाएगी वहीं सल्मान खान ने आगे कहा कि मुझे कोई भी जलती नहीं है फिल्म रिलीस को लेकर और उन्होंने कहा कि अभी जिस टाइप से कोरूना चल रहा है काफी सारे एक्टर कोरूना से पीडित हो रहे है और अभी शूटिंग करना खत्रों से खाली नहीं है इसके वज़े से हम चाहते हैं कि अगेस्ट में शूटिंग ना करें जब थोड़ा माहोल ठंडा हो जाए कोरूना का जब सब चीज ठीक हो जाए तब उसके बाद हम शूटिंग करेंगे अक्टूबर में दोस्तो मैं सल्मान खान ने ये भी कहा कि हो सकता है अगर अक्टूबर में फिल्म की शूटिंग हो तो फिल्म जो रिलीज होगी वो 2021 में ही होगी 2020 में आपको रादे फिल्म नहीं देखने को मिलने वाली तो दोस्तो ये थी खबर आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट सेक्शन में लिखके जरूर बताएं सब्सक्राइब कर दोस्तो टॉप अपन फेक्स ताकि आपको बॉलिवूट की हर खबर मिले सबसे पहले धन्यबाद